नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने @currentheaven के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता होगा कि आप सभी के दो तीन बहुत बड़े डाउट हैं जो मैं आपके सामने अभी क्लियर करने वाला हूं। आप लोग अंत तक बने रहिएगा, अपने भाइयों को भी ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा। आपके सामने बहुत बड़ी वैकेंसी ज़रूर देखने को मिलेगी। निश्चिंत रहकर अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखेंगे, किसी के बहकावे में नहीं आना है आपको, ये चीज़ दिमाग में रख लेना। बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बहुत सारी चीज़ें अलग अलग से चलती रहती हैं कि भाई UPTET नहीं होगा, supertet नहीं होगा, चार साल से नहीं हुआ तो अब क्या होगा। तो ये चीज़ें थोड़े से मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। और एक बटे चार का जो मामला है इसको भी मैं थोड़ा सा सलटा देता हूँ ना। देखिए मैं एक चीज़ और पहले बता देता हूँ आपको, जो supertet की वैकेंसी हमको देखने को मिली थी पिछली बार, बिना कहे सुने देखने को मिल गया था। यानी कि ये चीज़ें हमको मतलब कि गन में जो गोलियाँ लोड होती हैं ना, लोड भी करने को मतलब उनको मौका नहीं मिला था, लोड किए चला दिया तुरंत। लेकिन इस बार हमको थोड़ा सा मिशन मोड में सरकार दिख रही है, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट मिशन मोड पे एक पहल चालू की है, उसी के आधार पे, क्योंकि योगी सरकार भी यहाँ पर हमको बीजेपी की सरकार है, तो सारी चीज़ें केंद्र और राज्य की दोनों सेम हैं, तो यानी कि यहाँ पर भी हमें एक मिशन मोड के तरह कार्य करने के मौके मतलब यह पहल चला हुआ है। तो यानी कि जो योगी सरकार है अभी यही चाहती है कि बच्चों का दिल, बच्चों का विश्वास किसी तरह जीत लिया जाए। और ये भी बहुत सारी वैकेंसी लाने वाली है। जैसा कि आपको पता है कि हमारे उत्तर प्रदेश में हर एक राज्य के लिए अलग-अलग होगा, लेकिन मैं उत्तर प्रदेश की यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो उत्तर प्रदेश में पुलिस और टीचर, ये दो वैकेंसी हर घर की ख्वाब होती है। और हर घर में अगर एक पेरेंट और एक किसी एक पेरेंट के केवल सिंगल बच्चे हैं, पेरेंट का मतलब माता पिता और प्लस एक सिंगल बच्चे, तो जाहिर सी बात है वह टीचर अगर उसकी कम एज है, पच्चीस से नीचे है, तो वह पच्चीस चौबीस के नीचे है, तो जाहिर सी बात है पुलिस और टीचर दोनों की तैयारी कर रहा होगा। अगर पच्चीस के ऊपर हो जाता है तो उसका मात्र एक ही ख्वाब बचता बचता है कि मुझे टीचर की नौकरी लेनी है, और वो भी शायद बीएड और DElEd किया हो उन दोनों में से कोई एक, तो उसका ख्वाब रहता है। और इसी चीज़ को लेकर राज्य सरकारें खेलती हैं, समय समय पर खेलती हैं। जैसा कि आपको पता है कुछ दिन में अभी उत्तर प्रदेश में सॉरी आपके आ, केंद्र में चुनाव होने वाले हैं प्रधानमंत्री का, तो उसमें राज्य सरकारों का मतलब जहाँ पे बीजेपी सरकार है वहाँ पर थोड़ी सी मीठी मीठी गोलियाँ चखानी शुरू हो जाएगी, चखने शुरू हो जाएंगे, बच, मतलब कि बच्चों को, बच्चों के थ्रू थोड़ा सा इनका घोड़े की चाल वाली चीज़ें खेलनी, मतलब गंदी चीज़ें हरकतें होने लगेंगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, आप लोग तैयार रहना, भर्ती कभी भी किसी भी स्पीड से, चाहे बुलेट की स्पीड हो, चाहे वह दुनिया की कोई सी भी स्पीड हो, है ना, उस स्पीड से आ सकती है और आप लोग लगे नहीं रहेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, आपको छूकर निकल सकती है। भाई छूना नहीं है, उसे पकड़ के रखना है, ठीक है ना, छूने नहीं देना। मैं इन इन सारे पहलुओं पे बात कर लेता हूँ। यूपी में supertet कब तक और कितनी आएगी। आपको पता होगा कि जब चीफ मिनिस्टर का चुनाव होने वाला था हमारे भारत आ, हमारे उत्तर प्रदेश में, तो उस समय एक बहुत बड़ी वैकेंसी हलफनामे के रूप में, या फिर कल ही अभी हाल ही में हलफनामा एक दिया गया है कोर्ट में छप्पन हज़ार वैकेंसी को लेके, और उसके अंदर बात की जा रही थी सैंतीस हज़ार, एक तरह से सैंतीस हज़ार की, मतलब छप्पन हज़ार का तो दिया गया लेकिन आया था सैंतीस हज़ार के आसपास में मामला। तो बच्चे उस पर भी सब्र किए थे, लेकिन फिर भी आरक्षण वगैरह विवाद वगैरह ये सब का घेरती हुई सरकार घिर गई थी पूरी अच्छे तरीके से चुनाव से पहले पहले, क्योंकि धरने प्रसाद आप देख ही रहे थे किस प्रकार से हो रहा था। उसमें कुछ लोग वैकेंसी नब्बे हज़ार, बानवे हज़ार, छियानवे हज़ार, एक सौ आठ इस प्रकार से मांग कर रहे थे, एक सौ बाईस, एक मतलब एक लाख बाईस हज़ार इस प्रकार से मांग हो रही थी। और कुछ लोग आरक्षण विवाद को लेके घेरे हुए थे सरकार को। लेकिन क्या हुआ, अंततः सत्तर हज़ार पे आगे सरकार टिक गई और फाइनली उन्होंने कहने, वह उनका कहना था कि सीएम के चुनाव के बाद मैं इसको रिलीज कर दूंगा। लेकिन फाइनली क्या हुआ, सीएम का चुनाव भी हो गया और यह ठंडे बस्ते में पड़ी रही। सरकार का मेन टारगेट यह था कि मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ कि मैं मतलब सरकार का टारगेट, टारगेट यह था कि मैं सीधा सीधा टारगेट करूंगा चौ-, 2024 के चुनाव को। 2024 के चुनाव को टारगेट करते हुए यह भर्ती निकालने वाली थी और वही क्रियाकलाप यहाँ पे हमको देखने को मिल रही है। अब मैं आपको बता देता हूँ एक चीज़ कि supertet जो यह वैकेंसी है, यह अपने अनुसार मैं बता देता हूँ कितनी आ सकती है। तो मैं इतना तो श्योर हूँ कि जो भी वैकेंसी हमको देखने को मिलेगी हमारे अनुसार वह इक्यावन हज़ार प्लस वैकेंसी देखने को मिल सकती है, क्योंकि हलफनामा दिया गया है छप्पन हज़ार का। तो यह तो चार साल वैकेंसी, चार साल पहले की वैकेंसी है ना। अभी फ़िलहाल में चार साल से जो टीचर वगैरह, मतलब कि चार साल के अंदर की वैकेंसी है, अभी एक साल में कुछ रिटायरमेंट हुए होंगे, इन सबको अगर जोड़ लें तो मान के चलिएगा इक्यावन हज़ार प्लस वैकेंसी आपके सामने आने वाली है। और इस बात को आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते कि 2024 में चुनाव है और 2024 को टारगेट करते हैं लोग। और पिछली बार जो वैकेंसी आई थी वो बुलेट की स्पीड से आई थी। कब आई, कब फॉर्म भरे गए बाईस से बीस दिन में, और कब एग्जाम करा लिया गया ये भी पता नहीं चला। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर गौर से आ, समझा देता हूँ, इस चीज़ को आप गौर फरमाइएगा थोड़ा सा कि जो UPTET है पिछले दो सालों से देखेंगे, दो दो साल पे एक बार UPTET हो रहा है, लेकिन आरटीई एक्ट 2009 हमारा कहता है कि UPTET उत्तर प्रदेश में दो बार होने चाहिए हर साल, लेकिन दो बार भी नहीं तो एक बार कम से कम करा ही लेना चाहिए इनको। लेकिन इन्होंने दो दो साल पे एक एक बार जब कराया तो यहाँ पर इनके ऊपर एक प्रेशर बना था। पिछली बार मान लीजिए तो कोरोना था 2020 में नहीं इन्होंने निकाला, 2021 में इन्होंने कराया तो उस पर बच्चे टिकट टिप्पणी भी नहीं किए, दो मतलब 2020 का मतलब 2020 कभी आया ही नहीं था, हम लोग ऐसा समझ लेते हैं। लेकिन 2021 में आपने जब कराया तो 2022 में क्यों नहीं कराया आपने? 2022 में तो ऐसा कोई सिचुएशंस नहीं थे, फिर आपको कराना क्यों नहीं चाहिए था? आपने जो मामला फंसा के रखे उससे हमसे क्या मतलब, बीएड हो deled हो, ये मामला आप, आप सुलझाओ ना, फिर आप सुलझाओ, आप UPTET निकालो। जब तक ये मामला सुलझ नहीं जाता है तब तक UPTET हो चाहे supertet हो, बीएड और deled सभी, सभी बच्चे उसके योग्य होंगे, जब तक ये मामला किसी एक के पक्ष में या विपक्ष में नहीं आ जाता है तो ठीक है ना। तो आपको UPTET कराने में क्या ही जाता था, ये तो आपके ही फायदे की बात थी ना। हम लोग भर्ती, हम लोग फॉर्म भरते, आपका धनराशि, आपका जो कोसा कोष है, मतलब जो जहाँ पे आपके रकम पताई इकट्ठा करते हो भाई, वहाँ पर वो चीज़ें आपको भरी जाती हैं, आपका कोष मतलब कि जहाँ पे समझ रहे हो ना सरकार की चीज़ें। तो अब आपको ये चीज़ें मैं बता देता हूँ, UPTET देखने को आपको मिलेगा supertet से पहले पहले। इसके लिए आप जो वेट कर रहे हो, जो आपके सरकार की एक तरह से जो मिशन मोड चलाया गया है, इस मिशन मोड में और प्लस नए आयोग जो बनाए जा रहे हैं उसके द्वारा भी supertet के पहले पहले आपको एक UPTET देखने को मिलेगा। अब फिर एक बात और फंस जाती है यहाँ पर, क्या ये UPTET अक्टूबर नवंबर के आसपास में होगा जैसा कि होता आ रहा है? ऐसा भी मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि supertet हमको पिछली बार अगर कह लें 2019 के लोकसभा चुनाव में, यानी कि सत्रहवीं लोकसभा की जो चुनाव थी उसमें अगर हम कह लें तो आपको मात्र 20 से 25 दिन का मौका मिला था और यह भी बताए बिना आ गया था। लेकिन इस बार हम सरकार पूरा सजग है, हम लोग सभी लोग सब कुछ सब लोग जानते हैं कि मिशन मोड चला हुआ है। सरकार की एक पहल है कि वह वैकेंसी बहुत बड़े पैमाने पर लेकर आएगी हर सेक्टर में, और जाहिर सी बात है कि पुलिस और शिक्षा जगत की यानी टीचर जो प्राइमरी टीचर की वैकेंसी है यह निश्चित रूप से आने वाली है। तो इसके लिए निश्चिंत होकर तैयारी आप करते रहेंगे। किसी के बहकावे में या फिर किसी के ऐसे लोगों के चीज़ों पर नहीं फंसेंगे कि भर्ती चार साल से नहीं आई तो इस साल नहीं आएगी। मैं पिछली बार भी बोल रहा था जब सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर का चुनाव था हमारे उत्तर प्रदेश में, तो हम बहुत बच्चे टिकट टिप्पणी कर रहे थे कि सर क्या ही आप बोल रहे हो, सर ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, भर्ती आएगी, सर आप क्या बोल रहे हो, गाली भी मतलब थोड़े से बच्चों का वह था जो भड़ास था वह निकल रहा था किसी न किसी तरह से, किसी न किसी चैनल पे, हर चैनल पे, तो मुझे भी सुनना पड़ा। खैर वो कोई बात नहीं थी, हमने उसको इग्नोर किया। लेकिन बाद में उन्हें एहसास हुआ कि हाँ वैकेंसी नहीं आई, और कुछ बच्चे बोले भी थे सर आपने सही कहा था। और इस बार भी मैं कहता हूँ कि आप लोग लगे रहना, मेरे तरफ से मैं मेरा जो सोचना है, मेरे तरफ से क्या मैं इसमें क्या ही कुछ कर सकता हूँ, लेकिन जो एक सोच है ना अपनी प्रकट की जा सकती है। तो छप्पन हज़ार यानी कि इक्यावन हज़ार प्लस वैकेंसी आपको निश्चित रूप से देखने को मिल सकती है, क्योंकि छप्पन हज़ार के आसपास में हलफनामा दिया गया है कोर्ट में, तो जाहिर सी बात है जब भी वैकेंसी मिलेगी इसी के आसपास में, इससे बिल्कुल कम तो नहीं हो सकता और बहुत ज़्यादा भी नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो आपको ये इतना करीब करीब देखने को भी मिल सकता है। और दूसरी तरफ मैं बात कर लेता हूँ जो आपको ये दिख रहा है एक बटे चार का मामला। देखिए वैकेंसी कितनी आएगी इस पर मैंने चर्चा कर लिया। दूसरी तरफ supertet से पहले UPTET होगा, इस पर भी मैंने चर्चा कर लिया। UPTET आपका मे बी फरवरी मार्च तक आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। अगर राज्य सरकार अगर थोड़ा सा प्रेशराइज हुई और क्रियाकलाप सब कुछ सही से सही वे में चल रहा है, चलता रहेगा, तो आपको फरवरी मार्च के आसपास में ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं UPTET की नोटिफिकेशन। तो इसके लिए भी तैयार रहिएगा, ठीक है। सारे क्लासेस हम फ्री में दे दिए हैं और बाकी और भी जो प्रैक्टिस सेट वगैरह है फिर से मैं लॉन्च करूँगा, चलाऊँगा। supertet से पहले UPTET निश्चिंत रहिए, होना होना तय है। और रह गई बात, एक और बड़ी डाउट है आपका, UPTET पे एक बटे चार होंगे या नहीं होंगे। देखिए यह एक मेरा जो पहले आया था लगभग चार साल पहले शिक्षा सेवा आयोग, जिसमें चार से पाँच साल पहले एक बात कही गई थी कि भाई जो हमारा UPTET होगा इस पर एक बटे चार लिए जाएंगे आगे जो भी भर्ती होगा। तो अभी तक तो भर्ती हुई नहीं और यह चीज़ें ठंडे बस्ते में पड़ी की पड़ी रह गई।
और आगे अगर हम देखें तो अभी फिलहाल में शिक्षा नीति जो आपकी राष्ट्रीय यानी कि एनईपी है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो आपकी है नई वाली 2020 वाली, उसमें भी बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, उसके तहत भी कार्यक्रम किया जाएगा। अब यह भी चीज़ें ऑफिशियल तो नहीं है, लेकिन यह भी नहीं कहा जा सकता यह एक बटे चार नहीं कर सकते, क्योंकि प्रकृति का एक नियम है बदलाव, वो हमें बदलाव हर समय होना चाहिए और आपस में मतलब हमेशा देखने को मिलना चाहिए। तो वही चीज़ें अगर यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी। और एक बटे चार का मतलब यह हुआ कि जो बयासी नंबर था बच्चों का, जो O B C S C S T थे बच्चे के बयासी नंबर लाकर मैं पास हो जाऊँगा और उनसे आठ नंबर ज़्यादा जो जनरल, हम जैसे जनरल बच्चे हो गए तो लाते थे और थोड़े से वह खुशी वहाँ पे उनको लगती थी, हाँ मेरा एक दोस्त है तो उनका कहना था चलो भाई तुमसे तो आठ नंबर कम ही लाना है। हम कहे भाई चलो आठ नंबर कम लाओगे तो क्या ही उखाड़ लोगे, हैं, आठ नंबर तुम कम ही लेकर आओ, खुश रहो भाई। तो चीज़ें अब यहाँ पर थोड़े से हमको कम देखने को मिलेंगी। अब वो भी चाहेगा कि मैं इससे ज़्यादा लेकर आऊँ, तो यहाँ पर एक कंपटीशन का भावना जागृत होगा और थोड़ी सी ये चीज़ें अगर आती हैं सामने तो आपको supertet के लिए भी एक पॉजिटिव वे मिल सकता है। तो लगे रहिए मस्त तरीके से UPTET, फिर उसके बाद supertet. अब ये चीज़ें ऑफिशियल नहीं है एक बटे चार, तो इसके ऊपर मैं बहस नहीं कर सकता या फिर आप यह नहीं कर सकते एक बटे चार हो ही गया है। मे बी अगर जो इनके द्वारा जो आयोग बनाया जा रहा है तीनों चीज़ों को, माध्यमिक परिषद और प्लस उच्च शिक्षा परिषद और प्लस आपके पीएनपी जो DElEd वगैरह कराती है, तो इन सबको मिलाकर अगर एक, एक आयोग ये बनाते हैं तो हमको हो सकता है एक बटे चार देखने को मिल जाए, है ना। ये चीज़ें वो अब नए आयोग पर डिपेंड करता है क्या यह करती है, एक बटे चार ठोकती है मतलब कि लगाती है UPTET पे या फिर चीज़ें। अब मैं, मैं एक बात और बता देता हूँ, अगर ये UPTET पे एक बटे चार लगाती हैं सरकारें, सरकार आपका, तो जो एकेडमिक मेरिट है क्या वो ख़त्म हो जाएगा? नहीं भाई, वो ख़त्म नहीं होगा। उसमें चीज़ें थोड़े से अप एंड डाउन देखने को मिल सकती हैं, डाउन ही देखने को मिलेगा क्योंकि चालीस परसेंट अब तक था ना उस पर। तो अगर इस पर एक बटे चार लगाती हैं और supertet पे साठ परसेंट उधर है तो चीज़ों को मिलाकर हमको इक्विवेलेंट बनाया जाएगा, समझ रहे हो ना। तो कहीं कहीं आपको यह सुनने को मिल रहा होगा कि तीन बटे चार, एक बटे चार जो है UPTET पे होगा। कहीं कहीं मैंने अभी देखा, नोटिस नोटिस नहीं, बहुत सारी चीज़ों को मैंने देखा सोशल मीडिया पे, एक बटे चार UPTET का था और तीन बटे चार था आपका supertet पर, क्योंकि भाई आपको पता है कि यह तीन और प्लस एक चार में हो जाता है, मतलब एक आ जाता है। तो तीन बटे चार का मतलब आप समझ रहे हो पचहत्तर परसेंट, supertet पे पचहत्तर परसेंट चीज़ें निर्भर हो जाएंगी। अगर ऐसा हो जाता है तो आपको supertet के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तगड़े रूप में मेहनत करना पड़ेगा। आप सोचो यहाँ पर आप पच्चीस परसेंट के पीछे भागोगे कि पचहत्तर परसेंट के पीछे भागोगे? पचहत्तर परसेंट के पीछे ना भागोगे जी, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, यहाँ पर थोड़े से कम करने को मिलेंगे। लेकिन इतना याद रखना, अगर यह कंडीशन होता है तो शायद कंपटीशन का माहौल कुछ दूसरा हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, अगर एकेडमिक पूरी तरीके से हट गई तो। तो अगर ऐसा हो जाए तो आप लोग बताइए क्या चीज़ें आपके समझ, मतलब आपके नज़र से क्या चीज़ें एक तरह से नज़र आ रही हैं अगर ऐसा होता है तो। लेकिन अगर ऐसा होता है कि एकेडमिक तो रहे ही रहे, एकेडमिक तो रहे ही रहे, प्लस इस पे UPTET पे कुछ चीज़ें हो जाएं, UPTET पे कुछ परसेंट हो जाए आपका, और कुछ परसेंट मतलब जो मतलब साठ परसेंट है वो तो supertet पे रह ही रहे, साठ परसेंट अभी जो भी चीज़ें थी ये मतलब इन तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं, जो एकेडमिक है मतलब सब पे एकेडमिक लगने लगे, मतलब कि जो मार्क्स है सबका UPTET में आप जितना मार्क्स लेकर आए हैं, एकेडमिक में चारों साल का मिलाकर जो आपने मार्क्स गेन किया है उसमें कुछ परसेंट के इंक्लूड कर लिए जाएँ आपके फाइनल मेरिट बनाते समय, और supertet का तो जो भी था वह रहे ही रहे। तो बताना कितना अच्छा माहौल क्रिएट होगा। सोचो आप कि अगर एकेडमिक हट गया, एकेडमिक अगर हट गया, अगर पूरी चीज़ें UPTET पे थोप दी जा थोप दी जाती हैं, तो एक यहाँ पर और हमको थोड़ी सी ट्विस्ट देखने को मिल सकती है। जो बच्चे UPTET दे लिए हैं ना, एक बड़ी संख्या में फॉर्म फिर से भरेंगे और राज्य सरकार की ही फ़ायदा इसमें होने वाली है। यह भी एक बहुत बड़ा पेंच है, खेला गया है, जो कि आपको समझाने थे मुझे, जो कि आपके चुनाव से पहले पहले। तो एक बहुत बड़े पैमाने पर हमको UPTET वाले बच्चे भी, अभ्यर्थी भी देखने को मिल सकते हैं। आप खुद सोचो थोड़ा सा कितना बड़ा ट्विस्ट यहाँ पर चीज़ें हैं, यहाँ पर जी छिपी हुई हैं, हमारे सामने आ रही हैं, है ना। तो हो सकता है विरोध ये भी करें, कितना भाई जो बच्चे देकर बैठे हों बहुत सारे, तो यह भी कहेंगे कि भाई विरोध करेंगे उसका कि भाई हम देकर बैठे हैं, क्यों ऐसी चीज़ें आप अभी इंक्लूड कर रहे हो। तो ये चीज़ें थी। अब अब जो भी होगा ऑफिशियल होगा। अब ये सब, ये तो ऑफिशियल नहीं है एक बटे चार वाला, लेकिन ये जो मैंने बताया आपको UPTET से पहले, सॉरी supertet से पहले UPTET, ये निश्चिंत रहिए, इसके लिए निश्चित होगा। और प्लस supertet 2023 के एंड तक आपको देखने को जरूर से जरूर मिलेगा। यह कार्यक्रम जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। धन्यवाद।